हेलो फ्रेंड, तो आपके सामने लेकर आ गए हैं कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस ARITHMETIC PROGRESSION के, और उन क्वेश्चन का हम यहाँ पर सॉल्यूशन देखने वाले हैं, ठीक है, कि कैसे किस प्रकार से उसका क्वेश्चन का सॉल्यूशन है। तो चलिए आ जाते हैं, जैसे कि ये क्वेश्चन नंबर 12 आपके सामने है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 12 क्या बोल रहा है उसको वन बाय वन हम यहाँ पर देख लेते हैं। क्या बोला है, which of the following list of number form an AP. AP कौन फॉर्म कर रहा है, मतलब जिसमें डी क्या आ जाए, सेम आ जाए, मतलब कॉमन डिफरेंट हो जाए, प्रोग्रेसिव डिफरेंट क्या हो जाए, कॉमन हो जाए, उसे एपी बोलते हैं। तो जैसे यहाँ पर देखिए फोर माइनस टू आ जाएगा टू, फिर फाइव माइनस फोर करोगे तो वन आएगा, तो ये नहीं है, ठीक है। यहाँ फाइव माइनस थ्री टू आ रहा है, सेवन माइनस फाइव टू आ रहा है, लेकिन इलेवन माइनस सेवन अगर करोगे तो फोर आ जाएगा, तो ये भी क्या है, नहीं है। यहाँ पे देखिए five minus three point five one point five होगा, और सिक्स पॉइंट फाइव माइनस फाइव करोगे तो भी वन पॉइंट फाइव, और एट माइनस सिक्स पॉइंट फाइव करोगे तो भी वन पॉइंट फाइव, सब में वन पॉइंट फाइव आ रहा है। तो ये हमारा हो सकता है, मतलब हो सकता क्या है, सब में डिफरेंट क्या आ रहा है, वन पॉइंट फाइव, वन पॉइंट फाइव डिफरेंट आ रहा है, मतलब सब में सेम है, प्रोग्रेसिव डिफरेंट आपको पता ही है, ठीक है। यहाँ पर भी चेक कर लेते हैं, देखिए फोर माइनस वन करेंगे तो थ्री आ रहा है, और नाइन माइनस फोर करते हैं तो यहीं पे क्या हो जाता है, फाइव आ रहा है, तो यहीं पर ये रॉन्ग हो जाता है। मतलब सब में डिफरेंट क्या होना चाहिए, सेम होना चाहिए, प्लस माइनस का भी नहीं चलेगा। प्रोग्रेसिव डिफरेंट ना, आगे वाली वैल्यू में से पीछे वाली वैल्यू को माइनस करना, तो ये आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। अभी क्वेश्चन नंबर थर्टीन पे आ जाते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन आपके सामने, which of the following list of number does not form an AP. कौन फॉर्म एपी नहीं कर रहा है, नहीं है जो, वो आपको बताना है। देखिए यहाँ पे वन टू थ्री फोर ये तो है, two five minus two three, eight minus five three, eleven minus eight ये भी है। यहाँ पे देखिए वन अपन टू में से वन माइनस करेंगे तो minus one upon two, one upon three में से वन अपन टू माइनस करोगे तो ये वाला एक नहीं है, बाकी सभी है, ठीक है। इसमें कॉमन डिफरेंट सेम नहीं आ रहा, मतलब ये वाला राइट आंसर है, बाकी सब के सब रॉन्ग है, बाकी सब क्या है, रॉन्ग है, ठीक है। यहाँ पर भी देखेंगे one upon two minus one करेंगे तो हाफ आएगा, zero minus one upon two करोगे तो भी ये हाफ आएगा, मतलब सब में माइनस वन का माइनस वन अपन टू का डिफरेंट यहाँ पे देखने को मिलेगा, लेकिन ये आपको एपी फॉर्म नहीं कर रहा था, ये राइट आंसर है। वैसे फोर्टीन पे चलते हैं, ए थ्री एट दिया है, ए सेवन ट्वेंटी फोर दिया है, देन ए टेन। तो ये आपको कॉन्सेप्ट मैंने आपको समझाया है कि ए थ्री इक्वल टू एट को मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ, बना सकता हूँ ना, ए थ्री को मैं लिख सकता हूँ A plus two D equal to eight हो गया, और दूसरे ए सेवन है ना, तो A plus six D equal to क्या हो गया, ट्वेंटी फोर। अब इसको सॉल्व करेंगे तो ए और डी मिल जाता है, जैसे माइनस करेंगे ना तो यहाँ से ए कट गया, यहाँ minus four D equal to आ गया आपका।
यहाँ से भी माइनस करेंगे तो कितना हो जाएगा, सिक्सटीन हो जाएगा। अब यहाँ पे ए इक्वल टू क्या हो जाएगा, फोर आ जाएगा, मतलब ए की डी की वैल्यू यहाँ पे फोर आ जाएगा। डी फोर मिल गया, फिर ए की वैल्यू यहाँ पुट करोगे तो आपके सामने यहाँ पर सॉल्व कर देता हूँ, A plus two D equal to eight, ठीक है। अब ए की डी की वैल्यू फोर मिला है तो यहाँ फोर टू जा एट हो जाएगा, यहाँ पर भी एट हो गया, तो ये एट माइनस एट, ए की वैल्यू तो जीरो है, मतलब जीरो से स्टार्ट हो रहा है। आपको चाहिए ए टेन, ठीक है। तो ए टेन इक्वल टू क्या होता है, ए टेन इक्वल टू होता है ए प्लस नाइन डी। अब ए की वैल्यू जीरो रख दो और nine into D, nine four जा थर्टी सिक्स, ठीक है। तो जीरो ऐड करोगे तो आंसर क्या आएगा, डी वाला आंसर, ये थर्टी सिक्स आंसर आ जाएगा। अब यहाँ पे मेरे पास पेज नहीं है ना, तो मैं पूरा डिटेल में आपको समझाता, बाकी तो कॉन्सेप्ट आपको आता है। यहाँ पे क्वेश्चन में दिया है S N equal to two N square plus three N, then find D, ठीक है। अब देखो एस एन जब दिया हो ना, इस तरीके का जब भी क्वेश्चन दिया हो तो देखो पहले एस वन रखो। एस वन जब यहाँ पे रखोगे ना, देखिए मैं यहीं पर ट्राई कर रहा हूँ, एस वन रखोगे तो इसकी वैल्यू देखो एन वन की स्क्वायर वन, टू वन या टू और थ्री वन या थ्री, टू थ्री फाइव आ जाएगा। मतलब एस वन ही ए होता है, ए की वैल्यू आपको फाइव मिल गया, ठीक है। अब एस टू रखोगे ना, एस टू, तो एस टू में देखिए एस टू अगर रखने जाओगे तो टू टू या फोर और फोर टू या एट और एट और ये सिक्स आपका फोर्टीन हो जाएगा। मतलब आपके सामने ए देखिए एस टू जो होता है वो होता है A one plus A two equal to S two होता है। मतलब आपके पास ए वन आपके फाइव हो गया और एस टू जो आ रहा है वो क्या आ रहा है, यहाँ पे एट और ये सिक्स फोर्टीन हो रहा था, तो फोर्टीन में से फाइव माइनस कर दोगे तो नाइन आ जाएगा, मतलब ए टू नाइन आ रहा है, ठीक है, ए टू नाइन, तो नाइन माइनस फाइव कर दोगे तो आपका आंसर फोर आ जाएगा। मतलब ये सॉल्व करोगे तो आ जाएगा आंसर, फोर आंसर हो जाएगा, ठीक है, बढ़ता हुआ जा रहा है, फोर आंसर आ जाएगा, ठीक है। इस तरीके का मतलब आप कॉन्सेप्ट यूज कर सकते हो। नीचे हिंट भी दिया है, for D do the product of coefficient of two N square and its power, ठीक है, वो आप अपना बुद्धि लगा सकते हो, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन की अगर मैं बात करूं तो ए की वैल्यू टू दिया है, डी की वैल्यू फोर दिया है। एस ट्वेंटी अगर पता करना है तो एस ट्वेंटी में एस का फॉर्मूला लगा दो। देखो एस एन का फॉर्मूला होता है एन अपान टू ब्रैकेट में two A plus N minus one into D. ये फॉर्मूले में हम सारी वैल्यू पुट कर देंगे। देखो यहाँ एस ट्वेंटी पूरा मतलब एन की वैल्यू ट्वेंटी दिया है और एन की वैल्यू ट्वेंटी यहाँ पे पुट करेंगे, फॉर्मूले में वैल्यू पुट करो, ठीक है, वैल्यू पुट करेंगे। देखिए यहाँ पे ट्वेंटी अपान टू टेन हो गया, यहाँ पे टू टू जा फोर हो गया, यहाँ पे nineteen into four, nineteen four जा सेवेंटी सिक्स, सेवेंटी सिक्स में यहाँ फोर ऐड कर दोगे एट्टी हो जाता है, तो एट्टी टेन जा एट हंड्रेड, तो ये बी आंसर आ जाएगा। मतलब आप सॉल्व करेंगे इसमें वैल्यू पुट करके तो आपका आंसर आ जाएगा।
चलिए कुछ क्वेश्चंस और कर लेते हैं। जैसे 17 नंबर का आपके सामने क्वेश्चंस दिख रहे हैं, ठीक है। 17 नंबर का क्वेश्चंस क्या बोल रहा है, three plus five plus seven plus nine up to nth term, ठीक है, और nth term 288 दिया हुआ है, up to nth term 288, मतलब ये कहाँ तक है, 288 तक। Then find the N, N find out करना है, मतलब एस एन तो दिया है, एस एन मान लो लास्ट टर्म दिया है, देखो nth term दिया है ना, nth term, तो आपको एन फाइंड आउट करना है। आपको इस क्वेश्चन से आपको ये दिख रहा है, देखो एपी फॉर्म कर रहा है, एपी फॉर्म कर रहा है, तो आपको इस क्वेश्चन से देखो एक तो ए मिल जा रहा है, आपको मिल गया 3, ठीक है, और आपके सामने अगर देखोगे तो आपको डी भी मिल जा रहा है, 2 का डिफरेंट है, ठीक है। अब आपको चाहिए एन ना, तो ए एन भी तो दे दिया है यहाँ पर, A N equal to, A N equal to two eighty eight दिया है, और फॉर्मूला ए एन का फॉर्मूला आप लगा दो, ए एन इक्वल टू क्या होता है, A plus N minus one into D. अब यहाँ पे 288 रख दो और यहाँ पे ए की वैल्यू 3 और प्लस एन तो हमें पता करना है, और डी की वैल्यू हमारा 2 है। अब ये 3 इधर माइनस होगा तो टू एटी फाइव हो गया, ठीक है। ए की वैल्यू कितना है, 3 है, और ये डी, ठीक है। अब यहाँ पे 2 जो है, ये 2 मल्टीपल जो है वो इधर आके क्या हो जाएगा, डिवाइड हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर कंफ्यूजन होगा कि ये जो डिवाइड करोगे तो ये कंप्लीटली डिवाइड हो नहीं रहा है, तो मतलब एन की वैल्यू आएगा नहीं, तो मतलब यहाँ पर जो दिया हुआ है अप टू nth term, और ये nth term, अच्छा up to nth term equal to 288, मतलब ये एस एन की वैल्यू दिया है। थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, ये पूरा nth term तक है और इक्वल टू 288 दिया, मतलब ये सम बता रहा है। थोड़ा सा यहाँ पे गलती हो गई है, इसको सुधार लीजिएगा। ये एस एन की वैल्यू है और एस एन की वैल्यू 288 है, तो एस एन के फॉर्मूले में रख देंगे और एन की पता कर लेंगे तो एन की वैल्यू मिल जाएगा। यहाँ पर ये रॉन्ग हो जाएगा ये कॉन्सेप्ट, यहाँ पर क्वेश्चन समझ के करिएगा, ठीक है, क्वेश्चन समझ के करेंगे तो आ जाएगा। इसी तरीके को क्वेश्चंस को हम आ, इसको सॉल्व करेंगे तो आपको आंसर मिल जाएगा। वैसे अगर 18 नंबर की अगर मैं बात करूँ तो इसमें क्या बोला, find 4 number of AP whose sum is 72 and which is the greatest number is twice the least number. छोटा नंबर का बड़ा नंबर ट्वाइस है, देखो यहाँ 4 का डबल 16 नहीं होता, 8 होता, तो ये तो आपका सर गलत। पहले नंबर कंडीशन ही अगर देखोगे ना, बोला है in which the greatest number is twice the least number, जो सबसे कम है उसका डबल ग्रेटेस्ट नंबर हो रहा है। इसमें देखिएगा अगर इस वाले कंडीशन में देखोगे तो 12, यहाँ पर क्वेश्चंस के अकॉर्डिंग देखिए, यहाँ पर बी वाला देखेंगे तो 12 का डबल 24 है, यहाँ 10 के डबल 20 नहीं है, यहाँ 2 का डबल 8 नहीं है, तो पहले नंबर तो यही राइट हो जाएगा। अच्छा फॉर्म एपी कर रहा है कि नहीं ये भी देख लो, इसमें भी 4 का डिफरेंस, ये भी 4 का, ये भी 4 का, बहुत बढ़िया है। यहाँ अगर डिफरेंस देखने जाओगे तो यहाँ 2 का है, यहाँ पे भी 2 का है, यहाँ पे भी 2 का है, ये तो सही है, बट जो कह रहा है उसके अकॉर्डिंग अभी ऐड करो तो देखो 72 आ रहा है क्या, देख लो 4 और 6 10 और 2, ट्वेल्व, ट्वेल्व आगे का टू और one two two four two six और वन सेवन, हाँ आ भी रहा है, मतलब ये वाला आंसर आपका राइट है। ये भी लॉजिक लगा देने का ना। अब यहाँ पे क्वेश्चन दिया है A twenty five minus A twenty equal to fifteen D, तो डी की वैल्यू मिल जाएगा। देखो ए ट्वेंटी फाइव को मैं क्या लिखूंगा, A plus twenty four D, और ए ट्वेंटी को क्या लिखूंगा, माइनस ए माइनस ए, देखो माइनस कॉमन कर लेते हैं तो ए प्लस नाइनटीन डी लिखोगे इसको, और इक्वल टू फिफ्टीन ही तो है। अभी A plus twenty four D और यहाँ माइनस ए और यहाँ minus nineteen D equal to fifteen है। अब देखिए ए तो एक कैंसिल हो गया, ट्वेंटी फोर में से नाइनटीन माइनस किए तो फाइव डी हो गया, इक्वल टू फिफ्टीन हो गया। अब D equal to fifteen divide by five करेंगे तो आ जाएगा थ्री, डी की वैल्यू कितनी आ गई, ए वाला आंसर राइट हो जाएगा। ऐसे इसको भी सॉल्व करेंगे, देखिए A eighteen minus A eight करेंगे, ठीक है। क्या बोला, for an AP value of A eighteen minus A eight is क्या होगा, ऐसा क्वेश्चन में बोला है, ठीक है। अब देखिए इसके लिए अगर आप सॉल्व करेंगे, देखिए पहले लिखेंगे ए प्लस सिक्सटीन डी होगा और minus A minus seven D. अब देखिए ए तो कैंसिल हो जाता है, सिक्सटीन डी में से सेवन डी माइनस हो जाएगा तो नाइन डी आ जाएगा। नाइन डी कौन सा, ये टेन डी है ना, सिक्सटीन में से सेवन है ना, तो नाइन डी आएगा ना, ये, ये सॉरी सेवनटीन आएगा, ये सेवनटीन एटीन डी है ना, seventeen D seven ten D आ जाएगा ये आंसर, ये वाला आंसर राइट हो जाएगा। तो ये आ, दस क्वेश्चंस मैं बनाया बताया, ठीक है। और भी आगे क्वेश्चंस मैं कराते रहूंगा, इसी लड़ी में आप देखते रहिए, ठीक है। और भी जितने क्वेश्चंस है वो कराते रहूंगा, तो देखते रहिए, और भी आगे के क्वेश्चंस मैं कराता हूँ।